लगातार खबरों के लिए बेल आइकन दबाइए। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए News 29 India को सब्सक्राइब कीजिए।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का News29India में। मैं हूं आपके साथ प्रिया शर्मा। अयोध्या रामनवमी मेले में लाखों की आने वाली भीड़ को सुरक्षित करने के लिए सीएमओ डॉक्टर घनश्याम सिंह ने जिलाधिकारी अनुज झा से वार्ता कर मेले के आयोजन को रोकने की सिफारिश की है। मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर घनश्याम सिंह ने जिलाधिकारी से मौखिक अनुरोध किया है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भीड़ वाले आयोजनों को रोकने की सलाह दी है। ऐसे में अयोध्या का धार्मिक मेला रामनवमी मेले को कोरोना वायरस के खतरे को देखते हुए रोका जाए। 25 मार्च से चैत्र रामनवमी मेले का आयोजन शुरू हो रहा है, जो 2 अप्रैल तक चलेगा। 2 अप्रैल को भगवान राम का जन्मोत्सव है। इस जन्मोत्सव कार्यक्रम में देश के कोने-कोने से कई लाखों की संख्या में श्रद्धालु अयोध्या पहुंचते हैं। इस बार रामनवमी के दौरान ज्यादा भक्तों के अयोध्या पहुंचने की संभावना है, क्योंकि भगवान श्री रामलला अपने स्थान गर्भगृह टेंट से निकलकर अस्थायी मंदिर में शिफ्ट हो रहे हैं। खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी 24 व 25 मार्च को अयोध्या में रहेंगे। 25 मार्च को नए मंदिर में रामलला का दर्शन भी करेंगे। रामनवमी के दौरान लाखों की संख्या में श्रद्धालु अयोध्या पहुंचेंगे। स्वास्थ्य विभाग सभी का स्क्रीनिंग नहीं कर सकता है। ऐसे में कोरोना के खतरे को देखते हुए जिला प्रशासन से बात करते हुए रामनवमी मेले में भीड़ इकट्ठा होने से रोकने का उपाय करें। कोरोना वायरस के खतरे से रामनवमी आयोजन को रोकने की सिफारिश की खबर के बाद संतों की प्रतिक्रिया सामने आई है। श्री राम जन्मभूमि रामलला के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास का कहना है कि धार्मिक आयोजन रामलला के जन्मोत्सव में भीड़ को रोकी नहीं जा सकती है। कई ऐसा स्थान है जहां आतंकी खतरा रहता है, लेकिन लोग वहां भी जाते हैं। मेले के आयोजन को रोका नहीं जा सकता है। अयोध्या से मोहम्मद आलम की रिपोर्ट।
यही आप लोगों को बताना है, आपको भी यही बताना है। हाथ, मुंह, नाक, यही आप लोगों को बताना है, आपको भी यही बताना है। हाथ, मुंह, नाक, यही आप लोगों को बताना है, आपको भी यही बताना है।
देखिए, ये धार्मिक नगरी है और धर्म को छोड़ करके बहुत लोग ऐसी कठिनी कठिन जगह, बहुत ऐसे कठिन जगह हैं जहाँ पर लोग भय होते हुए, आतंकवादियों के भय होते हुए फिर भी वो लोग वहाँ जाते हैं और बाकी किसी किसी भी अपनी भावनाओं को रोक नहीं पाते। और ये अयोध्या है और प्रतिवर्ष लगभग पंद्रह बीस लाख लोग यहाँ दर्शन करने आते हैं और भीड़ के लिए किस रूप से रोका जाएगा, क्या अयोध्या के बाहर रोका जाएगा? ऐसी नहीं है, भीड़ उड़ रुकेगी नहीं। उसको जिस प्रकार से आते रहेंगे उसी प्रकार से आएंगे और दर्शन करेंगे और व्यवस्था करेंगे। जो उन्होंने लिखा है ठीक है, उसकी उसके संबंध में कुछ विचार किया जाए कि किस प्रकार से इसे कोरोना जो वायरस होता है उससे रोका जाए और उसको उससे बचा जाए, इसकी व्यवस्था की जाए। लेकिन जो भीड़ आएगी उसको इस प्रकार से जहाँ बीसों करोड़, बीसों लाख के लोग आते हैं, वहाँ पर ऐसी रोक संभव नहीं है। कुछ भले कम कर दिया जाए लेकिन रुकेंगे नहीं, वो दर्शनार्थी हैं, उनकी जो हमारी हिंदू भावना है। और इस बार विशेष रूप से चूँकि रामनवमी की रामनवमी की पहले ही रामलला नए मंदिर में विराजमान हो जाएंगे, उसके दर्शन के लिए और नज़दीक से दर्शन होगा, इस भावना से लोगों की भीड़ बहुत अधिक होगी। तो जो उन्होंने लिखा है, अब तो हमारे जिलाधिकारी महोदय से महोदय को विचार करना पड़ेगा कि किस प्रकार से इसको रोका जाए और किस प्रकार से उसको सुरक्षा सुरक्षित किया जाए।
लगातार खबरों के लिए बने रहिए News29India के साथ। एक देश सारे प्रदेश।